स्वागत है आपका अपनी पाठशाला में और मैं हूँ आपका SDP Guruji. चलिए दोस्तों, आज हम लोग देखने वाले हैं index method, जिसके थ्रू आप लोग अपने string के अंदर का जो कैरेक्टर है उसका index पोजीशन चेक कर सकते हैं। तो जल्दी से चलते हैं इंप्लीमेंटेशन पार्ट की तरफ। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे मैं एक string लेना चाहूँगा। यहाँ पे मैंने एस टी आर वन ये एक वेरिएबल ले लिया। इसके अंदर मैं एक string ले रहा हूँ दोस्तों। यहाँ पे string का नाम मैंने दे दिया welcome to S D P Guruji channel, S D P Guruji channel. यहाँ पे मैंने एक यहाँ पे string दे दिया दोस्तों। अब मैं क्या करना चाहूँगा, यहाँ पे मैं एक index लेना चाहूँगा। मैं चेक करना चाहूँगा दोस्तों एक index. यहाँ पे मैं चेक कर रहा हूँ SDP ये पर्टिकुलर string का index, और यहाँ पे प्रिंट करना चाहूँगा मैं। प्रिंट स्टेटमेंट में लिख लेते हैं प्रिंट, और इसमें मेंशन कर देते हैं प्रिंट टी, क्योंकि आपने क्या किया है, ये index method की जो भी वैल्यू आएंगी ये टी मेथड के अंदर स्टोर कर दी है। तो यहाँ पे प्रोग्राम को सेव कर लेते हैं। यहाँ पे इलेवेंथ नंबर का प्रोग्राम है हमारा, index में यहाँ पे नाम दे देता हूँ और यहाँ पे मैं रन करता हूँ दोस्तों। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मिल रहा है एरर। एरर क्यों मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पे मैंने एस डॉट index लिखा है। यहाँ पे आप लोगों को लिखना है S T R one dot index. दोबारा सेव करता हूँ, रन करता हूँ। यहाँ पे आप लोगों को मिल रहा है दोस्तों index पोजीशन जो है इलेवेंथ, मतलब पूरे string के अंदर आपका जो SDP ये string है ये इलेवेंथ index पोजीशन से स्टार्ट हो रहा है। यकीन नहीं हो रहा है, काउंट कर लेते हैं one two three four five six seven. अब आपको मैं बता दूं कैरेक्टर भी एक string ट्रीट किया जाता है, तो ये एट हो जाएगा, ये नाइन, ये टेन और ये आप लोगों का हो जाएगा इलेवेंथ। इसके वहां से आपका string स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों। इस प्रकार से आप लोग क्या कर सकते हो, अपने string की index पोजीशन चेक कर सकते हो। अब आपके मन में एक और सवाल आ रहा होगा कि हमारा जो index पोजीशन है जो हम चेक करना चाहते हैं वो एग्जिस्टिंग string में अगर नहीं है तो कैसे करेंगे। मान के चलिए यहाँ पे मैंने स्मॉल SDP लिख दिया, क्या अभी आप लोगों को index पोजीशन देखने मिलेंगी? सेव करते हैं, रन करते हैं, आप लोगों को मिलेगा दोस्तों एरर। एरर क्या मिल रहा है, वैल्यू एरर। वैल्यू एरर का मतलब ये है कि आपने जो सब string एंटर करी है वो सब string अवेलेबल है ही नहीं गिवन string के अंदर, इस वजह से आपको एरर मिलेंगी दोस्तों। इसके अलावा मैं आप लोगों को बता दूं, मान के चलिए यहाँ पे यू जो है ये कैरेक्टर बार बार रिपीट हो रहा है। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ यू और यहाँ पे मैं सेव करता हूँ। अब आप लोगों को कौन सा कैरेक्टर मिलेगा, यहाँ पे वैल्यू मिल रही है सिक्सटीन। अब आपको पता ही है यहाँ तक हमारा इलेवन आ गया था, यहाँ पे ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को मिल रहा है you sixteen position पे। तो सबसे पहला जो ऑकरेंस होगा आपके पर्टिकुलर कैरेक्टर का वो यहाँ पे काउंट किया जाएगा। और हमेशा आप लोगों को मैं बता दूं दोस्तों, इन जीरोथ पोजीशन से आप लोगों के string के index की काउंटिंग स्टार्ट होती है दोस्तों। ये आप लोगों को हमेशा ध्यान में रखना है। आप लोगों को और एक एग्जांपल के थ्रू मैं बता देता हूँ। यहाँ पे यू की जगह पे अगर मैं ई ले लेता हूँ और एग्जीक्यूट करता हूँ तो आपको ई की पोजीशन वन मिल रही है। इस पर से आपको ध्यान में आ जाएगा कि आपका जो W है वो कौन से पोजीशन पे है दोस्तों। यहाँ पे आपका W स्मॉल वाला नहीं कैपिटल वाला लिखना पड़ेगा। तो आपका जो W है वो आपका है जीरोथ index पे। तो ये चीज़ आप लोगों ने ध्यान देनी है। तो इस प्रकार से आप लोग अपने string के indexing की पोजीशन चेक कर सकते हो दोस्तों।
आप लोगों के इंफॉर्मेशन के लिए मैं बता दूं दोस्तों, हमारी ऑफिशियल वेबसाइट आ चुकी है S D P Guruji dot in, आप लोग चेक कर सकते हैं, जहां पे आप लोगों को नोट्स, प्रोग्राम्स, एमसीक्यू क्वेश्चन, साथ ही साथ प्रोजेक्ट के कोड्स और आप लोगों को इम्पोर्टेंट अपडेट्स भी मिलते रहेंगी, टेक्निकल न्यूज़ भी मिलती रहेंगी। और आप लोग प्ले स्टोर से हमारा एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। एप्लीकेशन के लिंक और वेबसाइट के लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में बता दे रहा हूँ, तो जल्दी से विजिट करिए और सब्सक्राइब करिए अगर आप लोग नए हैं चैनल के ऊपर, और लाइक करिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आया। थैंक यू सो मच दोस्तों, have a nice day, stay safe, stay at your.